हेलो गाइस, कैसे हो सारे? I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। यहाँ पर दोस्तों, आप लोगों में से कई सारे लोग मार्कशीट के रिगार्डिंग कई सारे जो प्रॉब्लम होती हैं वो पूछते रहते हैं और इस बार पूछना ही बनता है क्योंकि ट्वेल्थ लेवल से ही फॉर्म है आपके एनटीपीसी में और साथ ही साथ ग्रेजुएशन लेवल से भी हैं। सो आपके कुछ ये डाउट जो केवल मार्कशीट से रिलेटेड हैं उन्हें मैं क्लियर करना चाहूँगा। सो आप में से जितने भी लोग एनटीपीसी का फॉर्म भर चुके हैं और उन्हें लगता है कि आगामी समय वो सिलेक्ट होकर डीवी तक पहुँचने वाले हैं, तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक पूरा देखें। देखो, सबसे पहले ट्वेल्थ वाले ये चीज़ को याद रखो कि आप लोग जब सिलेक्ट होंगे और आप डीवी में पहुँचेंगे तो आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी है। भले ही चाहे आप फर्स्ट ईयर में पढ़ रहे हो, सेकेंड ईयर में पढ़ रहे हो, कोई डिप्लोमा कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, आपको सिर्फ अपनी ट्वेल्थ तक की ही मार्कशीट वहाँ पर देनी है। ठीक। अब एक चीज़ आप लोग अच्छे से याद रखो, देखो जो मार्कशीट यानी अंक पत्र होता है वो एक अलग चीज़ है, जबकि जो हमें प्रमाण पत्र मिलता है यानी सर्टिफिकेट वो अलग चीज़ होती है। सर्टिफिकेट को हम सनद भी बोलते हैं। होता क्या था कि पहले जैसे मैंने 2009 में हाई स्कूल की है, उस टाइम पे मुझे हाई स्कूल में अंक पत्र मतलब मार्कशीट अलग मिली थी और जो प्रमाण पत्र होता है यानी सनद वो अलग मिली थी। लेकिन इसके बाद जब आ, मैंने देखा तो हाई स्कूल हो या इंटर हो, सबको सनद और मार्कशीट जो है वो एक ही प्रमाण पत्र में दी जाने लगी। मतलब जो आपका सर्टिफिकेट है उसी में आपकी मार्कशीट भी है। सो एक चीज़ आप याद रखो, इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट होता है, हमेशा याद रखो, कोई भी कभी भी ध्यान रखो, मार्कशीट इंपॉर्टेंट नहीं होती उतनी जितने ज़्यादा सर्टिफिकेट होता है। जैसे कि मैं अपना बता दूं, जब मैंने एनटीपीसी के Document Verification मुझे देने जाना था, उस टाइम पे मेरे पास ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट नहीं था। मेरे पास सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर की मार्कशीट थी। तो मुझे भी अपनी डिग्री जो है, जैसे हम डिग्री कहते हैं ग्रेजुएशन के बाद जब मिलती है, वो मुझे निकालने के लिए यूनिवर्सिटी जाना पड़ा था। और अभी मैं थोड़ी देर बाद ये भी बताऊंगा अगर आपके पास नहीं है तो क्या करना है। सो आपको याद रखो, इंपॉर्टेंट होता है सर्टिफिकेट। तो ट्वेल्थ वाले पहले याद यही रखो कि अगर आप ट्वेल्थ में हो तो सिर्फ ट्वेल्थ की मार्कशीट और उसके अलावा उसका जो सर्टिफिकेट है साथ में ही होगा, वो लेके जाना पड़ेगा आपको। बाकी अदर जो डॉक्यूमेंट है वो तो नेसेसरी है ही। अब ग्रेजुएशन वाले भी इसी तरह याद रखो बिल्कुल कि आप लोगों को चाहे आपने किसी भी ग्रेजुएशन डिप्लोमा जो भी आपने किया हो, आपको उसका आपकी उसकी मार्कशीट है वो तो ले ही जानी है, उसके साथ साथ उसकी इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा अनिवार्य जो चीज़ रहेगी वो रहेगी उसका सर्टिफिकेट यानी प्रमाण पत्र। जैसे कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि मुझे डिग्री ले जानी पड़ी थी। अब एक चीज़ याद रखो, हुआ क्या था कि जब Document Verification में हम लोग गए थे तो कई लोगों ने ये चीज़ का हल्ला उड़ाया था कि जो लोग डिग्री लेके नहीं जा रहे हैं उन्हें Document Verification से बाहर कर दे रहे हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं हुआ था। मैंने प्रोविजनल डिग्री बनवा ली थी क्योंकि मेरी डिग्री निकलने में कम से कम पंद्रह दिन का टाइम था और मेरे पास उतना समय नहीं था। सो मैं प्रोविजनल बना के गया था। लेकिन जब मैंने वहाँ गया और अपनी प्रॉब्लम बताई तो उन्होंने मेरी मार्कशीट से ही Document Verification कर लिया था। क्योंकि देखो, मार्कशीट भी एक ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट ही है आपका, ऐसा थोड़ी ना है कि मार्कशीट कोई अलग से हो, डिग्री कोई अलग से आ रही हो, निकल तो एक ही यूनिवर्सिटी से रही है ना। सो इतने में भी काम हो गया था। तो अब ध्यान रखना, अगर आप में से बाई चांस कोई ग्रेजुएशन वाला बंदा वो हो जिसके पास सिर्फ मार्कशीट हो, उसकी डिग्री अभी नहीं है, आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आपका फाइनल की जो मार्कशीट होगी उसी से काम चल जाएगा। इनफैक्ट मैं तो अपनी फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और फाइनल तीनों की मार्कशीट लेके गया था, लेकिन मेरा फाइनल की मार्कशीट में ही काम हो गया था, बाकी दो तो देखी भी नहीं थी।
सो इन चीज़ों को आप ध्यान में रखो। अब सपोज़ अगर आप लोगों को मार्कशीट में कोई प्रॉब्लम है, आपकी मार्कशीट में नाम, रोल नंबर, पासिंग ईयर कुछ गलत है या सेम डिग्री में भी कोई प्रॉब्लम है, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको यूनिवर्सिटी में एक एप्लीकेशन देनी है। आप जिस बोर्ड में हैं या आप जिस कॉलेज या स्कूल में हैं, वहाँ से एक एप्लीकेशन ले लेना कि हाँ भाई ये चीज़ गलत लिखी हुई है। और दूसरी चीज़, आप एक एफिडेविट बनवा लेना। आप अगर एफिडेविट बनवा लोगे तहसील से तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और देखो, आप लोगों में से बहुत से लोग पूछते हैं कि मेरे मम्मी पापा का नाम मार्कशीट में कुछ ही है और फॉर्म में कुछ और अप्लाई करते टाइम गलत लिखा गया है। कोई दिक्कत नहीं होती है, आप एफिडेविट लगाओगे सब सही हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। सो गाइज, मार्कशीट के रिगार्डिंग ये चीज़ों को आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगर आपको Document Verification की पूरी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो स्क्रीन पर जो वीडियो शो हो रही है उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। इसके अलावा अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट जो भी अपडेट हो या आपके रेलवे प्रोसेस का कोई भी स्टेप हो पता चलता रहे।